तालक शेत्र के साथ लगते लुड़हरी गाउं के लोग आजादी के 75 वर्षों बाद भी नर्की या जीवन जीने को मजबूर है गाउं के लोगों को बाजार इत्यादी जाने के लिए कुनाह खड जान हतेली पर रखकर पार करनी पड़ती है अगर ज्यादा बारिश हो जाए तो गाउं के लोग चाहकर भी खड पार नहीं कर पाते हैं कई बार तो दो तीन दिन तक लोग बाजार नहीं जा पाते हैं ऐसे में स्कूल जाने वाले बच्चों और बीमार लोगों को जरूर परिशानियों से जूचना पड़ता है ग्रामिनों को 5-7 किलोमीटर का सफर तैय करके ही ताल पहुचना पड़ता है ग्रामिनों ने सरकार वजिला प्रशासन से गुहार लगाई है कि कुनाह खड पर जल्द से जल्द पुल का निर्मान करवाया जाए पर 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 चुके हैं कि समस्या हुः तो मैं बहुत दिक्कत आती हिए जब भी बच्चे स्कूल जाते हैं तो स्कूल को जाना हुए बैसे भी चूटी हो जाती है बच्चों की sen और आना जाना बड़ा मुस्कल हो जाता है हमें और हमें एक समस्या है जो पुल अगर डाल दे तो बड़ी अच्छी बात है क्योंकि हमें आने जाने की सुब्द यह वो अच्छी हो सके और बच्चे बिमार सुमार वगेरा या बुड़े वगेरा जो आते हैं उनको हमें सुब्दा मिल जाए सरकार के तरब से मैं सिर सिंग लूनरी निवाशी सरकार से आप से नवेदन करता हूँ कि यहाँ पर कोई 300 घर हैं 300 घर से भी ऊपर हैं इनकी बड़ी पर समझ्या है तो आप सरकार से नवेदन है जल्दी से जल्दी पूल डाल दें हमें तो बहुत दिक्कत आती है बच्चों का बुड़ाओं का बड़ा ख्यार रखा दिविया हिमाजल टीवी के लिए दिंडवी टिकर से सुलक्षन पटियाल की रिपोर्ट